Hello friends, welcome to infertility solution. कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे, बहुत अच्छे होंगे। तो अगर कोई भी इस वीडियो पे आया है intermittent fasting के, तो मैं आपको रिकमेंड करती हूँ कि पहला मेरा पार्ट वन देखिए और ये वीडियो कंटिन्यू करिए। ठीक है, फिर वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो मैंने जैसे बोला था, how I means ये weight loss journey की मेरी सीरीज़ है, तो आ, तो मैंने फर्स्ट बोला कि आपका सब कुछ डाइट पे है। सेकंड थिंग जो है आपकी वो है intermittent fasting. ये वर्ड आपको नया लगता होगा, बट ये बिल्कुल भी नया वर्ड नहीं है। ये बहुत ज़्यादा पुराना और नॉर्मल वर्ड है जो हमें पता नहीं है कि इसका मीनिंग ये है। ओके, तो intermittent fasting क्या होती है? intermittent fasting मतलब फास्टिंग नहीं है, इट्स ऑब्वियसली नॉट फास्टिंग. आपको कुछ टाइम का गैप लेके खाना पड़ता है, मतलब you have to take your food just just taking by some gap in that two meals. Okay, तो अगर लेट से मैं ग्यारह बजे सुबह के ग्यारह बजे मैं खाना खाती हूँ, तो मैं एट आवर्स का उसके बीच में एट आवर्स छोड़ दूँगी मेरे बॉडी को सफाई करने के लिए। कुछ टॉक्सिक मतलब जो भी हमारे बॉडी के रिमूव होने चाहिए वो रिमूव करने के मैं आठ घंटे में बॉडी को दे दूँगी और इसके बाद मैं खाना खाऊँगी सात बजे। ठीक है, तो ये सब प्रोसेस है, ये intermittent fasting है। इसकी मैंने आपको सिर्फ sixteen hours to eight type बताया है। इसके बहुत टाइप है, एक दो टाइप टाइप है, आ, आप वो भी फॉलो कर सकते हैं। लेकिन जो ये मेरा weight loss journey है, इसलिए मैं सब कुछ व्हाट आई फॉलो मैं वही बता रही हूँ आपको, कुछ ज़्यादा नहीं बता रही हूँ इधर। तो कैसे मैंने ये intermittent fasting की फ्रेंड्स, मुझे खाने की बहुत ज़्यादा मुझे मुझे खाना बहुत अच्छा लगता है फर्स्ट ऑफ ऑल, क्योंकि आ, मैं सुबह उठी ना तो पहले ब्रश करने के बाद पहले खाना ही ढूंढती हूँ, मतलब क्या है आज ऐसा। तो ये सब अगर if you are PCOD patient, if you really want to lose your weight ना, then just follow this tricks. आपको कुछ ज़्यादा सर्च करने की भी ज़रूरत नहीं है इंटरनेट पे, गूगल पे, यूट्यूब पे। जस्ट फॉलो दिस ट्रिक, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हेल्पफुल होने वाली है आपको। तो मैंने कैसे intermittent fasting शुरू किया फ्रेंड्स, मैंने ये वर्ड सुना, सुना था, आ, मेरी एक फ्रेंड कर रही थी weight loss के लिए intermittent fasting, मुझे उससे पता चला, उसने मुझे पूरा बता दिया है क्या है। तो फिर मैंने उसमें मेरे खुद के रिसर्च किए कि ये सीरियसली होप मतलब वर्क होता है या नहीं होता है, इसके मेरे बॉडी पे कुछ इफेक्ट इफ़ेक्ट नहीं होने वाला या कुछ। तो मैंने स्टार्ट किया intermittent fasting फ्रेंड्स, क्योंकि मुझे ब्रेकफास्ट खाने की बहुत ज़्यादा आदत थी।
ब्रेकफास्ट नहीं खाया तो मुझे चक्कर आ जाते थे। लेकिन ये सब वन वीक हुआ, वन वीक मुझे बहुत मतलब थोड़ा सा टफ गया। आ, मतलब मैं कंटिन्यू करती हूँ intermittent fasting और सीरियसली I से कि मैं पूरा लाइफ टाइम ये intermittent fasting कंटिन्यू करने वाली हूँ, क्योंकि इसके बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट मैंने पाए हैं। क्योंकि Weight loss के लिए मैंने क्या नहीं किया, बहुत ज़्यादा किया। सेवेंटी टू से सिक्सटी करना weight it's not a joke. और still if you are having P C O D, P C O S जैसी बीमारी, क्योंकि PCOD में आपका वन ग्राम भी कम करना बहुत इम्पॉसिबल होता है। और इसी बीमारी को लेकर मैंने मेरा वेट पूरा मतलब पूरा रिड्यूस कर दिया। बहुत ज़्यादा हेल्दी वेट मैंने अभी पाया है और मेरा करंटली वेट है अभी सिक्सटी के जी, फ्रॉम सेवेंटी टू से सिक्सटी, और मेरी हाइट फाइव पॉइंट सिक्स है फ्रेंड्स। सो मैंने बी एम आई में मेरा वेट लाया है, बहुत हेल्दी बी एम आई में। तो intermittent fasting is is very मतलब बहुत वरदान रहा है मेरे लिए। तो मैंने कैसे फॉलो किया intermittent fasting friends? In intermittent fasting you have to skip your breakfast and you have to, आपको sixteen hours to eight fasting करना होता है। तो मैं मेरा ब्रेकफास्ट नहीं लेती थी, मैं जब भी उठती थी ब्रश करती थी और जा मतलब खाना खाती थी। और सुबह जो आपको अगर आप बोलते हो कि ब्रेकफास्ट की जगह आप क्या ले सकते हो, तो friends you can eat fresh fruits. जो भी सीजनल फ्रूट्स है फ्रेंड्स, मतलब अगर समर है तो आपके पास वाटरमेलन रहेगा तो you can have watermelon. और मतलब जो भी सीजनल फ्रूट्स है you can take means whatever full bowl लेके आप फ्रूट्स खा सकते हो। तो मैं सुबह जब उठती हूँ अभी भी, तो मैं पहले दिन की शुरुआत मेरी जो रहती है वो दालचीनी एंड दालचीनी टी से होती है। उसका भी वीडियो मैंने मेरे चैनल पे अपलोड किया है, you can you can see that video. तो पहले मैं दालचीनी टी लेती हूँ और उसके बाद में फ्रूट्स लेती हूँ, एक बाउल भर के फ्रूट्स लेती हूँ। जो भी मतलब लेट से मेरे घर में चीकू है तो चीकू खाती हूँ, और अगर वाटरमेलन है तो वाटरमेलन, जो भी सीजनल फ्रूट अवेलेबल है वो खाती हूँ। और उसके बाद में नेक्स्ट मतलब थोड़ा सा गैप देती हूँ। पहले आपको दालचीनी टी पीने के बाद वन एंड हाफ आवर आपको कुछ भी नहीं खाना है, क्योंकि आपको बॉडी को टाइम देना है टॉक्सिक बाहर निकालने के लिए। ओके, तो मैं करीबन अगर मैं आठ बजे को मैं दालचीनी टी ली ले लूँ तो मैं नाइन थर्टी नाइन थर्टी या पौने दस बजे को मैं फ्रूट्स खाती हूँ। और उसके बाद में करेक्ट साढ़े ग्यारह बजे मेरा फर्स्ट मील रहता है।
जो आप लंच बोलते हो, मैं साढ़े ग्यारह बजे वो लेती हूँ और साढ़े ग्यारह के बाद मैं कुछ भी नहीं खाती। और आफ्टर दैट आपको मतलब चार पाँच बजे बजे एक छोटी सी भूख लगती है, जिसे हम जब भी अभी हम हम कभी भूख लगती है तो हम स्नैक्स लेते हैं या कुरकुरे लेते हैं, कुरकुरे के पैकेट्स, लेस कुछ भी खाते हैं। तो मैं उस टाइम में मैं सॉलिड फूड नहीं सॉलिड फूड नहीं खाती, मैं वहाँ फ्रूट्स ही खाती हूँ। मतलब जो भी हम हम सुबह के टाइम पे फ्रूट खाते हैं वही मैं रात को आ, मतलब चार पाँच बजे इवनिंग को वो खाती हूँ, थोड़ी सी भूख लगती है इसलिए। फिर उसके बाद में अगर मैंने साढ़े ग्यारह को पहला मील लिया है, पहला लंच लिया है, तो मैं आठ घंटे स्किप कर देती हूँ और मैं साढ़े सात बजे मेरा खाना रहता है, डिनर रहता है, तो वह मैं वो मैं खाती हूँ साढ़े आठ साढ़े सात बजे, आठ घंटे का गैप देके। तो यही मेरी intermittent fasting है, मैं ये रोज़ फॉलो करती हूँ विथ हेल्दी डाइट। मैं बाहर का कुछ भी नहीं खाती इस, और बाहर का खाने के लिए मैंने संडे रखा है। इसका मतलब ये नहीं कि आपने पूरा पूरा फुल डे खाना है। अगर आप पिज़्ज़ा आपको खाना है तो you can eat that one, जो उसका आ, मतलब क्या बोलते हैं, वन पार्ट रहता है ना एक पिज़्ज़े में, अगर पाँच बाइट्स वाला वो पार्ट रहता है तो you can eat one that. So आप ये फॉलो करिए फ्रेंड, बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। मैंने मेरा रियल एक्सपीरियंस यहाँ शेयर किया है। मैं बहुत दिनों से बोल रही थी कि मेरा weight loss journey शेयर करूँ, तो आज ये दिन आ गया। मैंने ये दो पार्ट में वीडियो बनाया है, तो आप पार्ट वन भी ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा मतलब within three months you can see your your changes in your body. और हेल्दी खाना खाओ, हेल्दी वेट पाओ, बहुत ज़्यादा बीमारियों से आपको छुटकारा पड़ेगा। P C O S P C O S is nothing, बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। ठीक है सर, ठीक है फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो लेके। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, चैनल को लाइक भी कर देना। Thank you.